आपने दिया है सीयूईटी का एग्जाम और करना चाहते हैं BA, BSc, BCom, BA LLB और साथ में BCA के भी Course, तो आपके लिए एक ऐसी university को लेकर के हम आज आए हैं। मैं नीतीश नंदनी Basic Siksha के इस ऑनलाइन परिवार में आपका स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में guru ghasidas vishwavidyalaya जो Chhattisgarh में स्थित है। पूरा डिटेल देखेंगे इस विश्वविद्यालय के बारे में, कितनी सीटें हैं, कौन-कौन से Course ऑफर करता है, Fee structure कैसा है, क्या हॉस्टल फैसिलिटी है कि नहीं है, और सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि यहां पर जो है कितना कट ऑफ जाता है, जो पिछले साल का कट ऑफ गया हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे guru ghasidas vishwavidyalaya जो Bilaspur में है, ठीक है, Chhattisgarh Bilaspur में है। और ये विश्वविद्यालय जो है बेसिकली undergraduate Course में कौन-कौन से Course ऑफर करता है, BA, BSc, BCom, BBA, BCA, BEd, BPEd, ठीक है, बिलीव, बीटेक और BA LLB। साथ में अगर हम सीट को डिस्कस कर लें तो यहां पर Seats की अगर हम बात करेंगे तो देखिए BSc ऑनर्स एंथ्रोपोलॉजी में 50 सीट है, BSc BA ऑनर्स एंथ्रोपोलॉजी में 25 सीट है, BA BSc बायोटेक्नोलॉजी में 75 सीट है, BSc ऑनर्स बायो बॉटनी में 75 सीट है, केमिस्ट्री में 75 सीट है। ऐसे ही सारे सीटों को डिस्कशन यहां किया गया। BA ऑनर्स इकोनॉमिक्स में 75 सीटें हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स में BA BSc ऑनर्स में 75 सीटें हैं, BA ऑनर्स इंग्लिश में 75 सीट है, BA ऑनर्स हिंदी में भी 75 है। लगभग लगभग 75 सीट आपको देखने के लिए हर Course में 75 सीट है। फॉरेंसिक साइंस में जो है वो 37 सीटें आपको यहां देखने के लिए मिलेंगी। और BA LLB की अगर हम बात करें जो 5 साल का इंटीग्रेटेड Course चलता है, वहां पर 120 सीटें आपको यहां देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। इस तरीके से आप देखेंगे तो 5 ईयर इंटीग्रेटेड BCom, BCom LLB भी होता है जिसमें 120 सीटें मिलेंगी। BSc में 75 सीटें हैं और BCA जो सेल्फ फाइनेंस Course है वहां पर 60 सीटें हैं, ठीक है। इस तरीके से हम देखेंगे तो, आ, BEd में 62 सीटें हैं, बिलीव में जो है इंफॉर्मेशन साइंस में 40 सीटें हैं और बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन यानी BPEd में 100 सीटें हैं और बैचलर ऑफ फार्मेसी में भी जो है वो 60 सीटें यहां पर आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। इसके अलावा अगर हम एक और Course यहां चलता है फॉरेन लैंग्वेज का जिसमें 75 सीटें हैं, BA ऑनर्स करते हैं उससे। अगर हम Fee structure की बात कर लें तो ये पूरा Fee structure है, एक एक चीज को डिफाइन करना आप देख लेंगे वीडियोस में, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। और साथ ही साथ हमारा जो व्हाट्सएप ग्रुप है, नीचे आपको एक नंबर दिख रहा होगा, उससे हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, आप उससे, अ, WhatsApp Channel है, आप वहां से उससे जुड़ सकते हैं, वहां पर भी आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाया करेंगी। अगर यहां पर टोटल हम फीस देखेंगे तो एक हजार पचास रुपए है वन टाइम फीस है। ईयरली फीस जो है नौ सौ पचास रुपए लगती है, सेमेस्टर फीस जो है तीन हजार पचास रुपए लगती है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे Fee structure भी दे दिया गया। किसके लिए है ये? BA, बीएसडब्ल्यू और BA बिलीव के लिए है। ये Fee structure जो है बिलीव के लिए है। ये Fee structure BSc के लिए चार हजार पचास रुपए। और अगर आगे हम बढ़ेंगे BCom की फीस की बात कर ले तो अड़तीस सौ, अड़तीस सौ रुपए लगते हैं टोटल सेमेस्टर फीस और एक हजार पचास रुपए जो है टोटल ये सब जो फीस है, Admission फीस, इन्वायरमेंटल फीस जोड़ करके, फिर यहाँ स्पोर्ट्स फीस अलग है, सारी फीसों को कैलकुलेट करके बताया गया है। अगर हम बी फार्मा की बात कर ले तो सत्रह हजार चार सौ रुपए फीस है टोटल।
अगर हम BEd की बात करें तो BEd की इकसठ सौ रुपए फीस है। BEd स्पेशल एजुकेशन में भी इकसठ सौ रुपए फीस आपको देखने के लिए मिलेगी। अगर हम बीटेक की बात करें तो बीटेक में चौदह हजार आठ सौ पचास रुपए फीस देखने के लिए मिलेगी सेमेस्टर की। अगर हम BSc बायोटेक्नोलॉजी सेमेस्टर की बात करें तो चार हजार पचास, ये सब फीस तो लगेगी लगेगी। सेमेस्टर वाइज फीस की भी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब बात करते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट जो कि कट ऑफ है। अगर हम कट ऑफ की चर्चा कर ले तो कट ऑफ आप देख सकते हैं BSc ऑनर्स केमिस्ट्री में इकहत्तर इकहत्तर पॉइंट इकहत्तर दशमलव एक आठ जो है कट ऑफ गई है। BA ऑनर्स हिंदी में पचासी, BA ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस में छियानवे नंबर, BSc ऑनर्स मैथमेटिक्स में 116, BSc ऑनर्स कंप्यूटर साइंस में 117। अगर आप BSc BA ऑनर्स इंग्लिश में देखेंगे तो दो सौ उनतीस नंबर कट ऑफ गई। ये पूरा अलग अलग 2023 का कट ऑफ है जो अलग अलग सेक्टर में था। अब हम बात करते हैं यहाँ कुछ फैसिलिटीज की, तो फैसिलिटीज में यहाँ आपको library मिलेगी, वुमेन स्टडी डेवलपमेंट सेंटर है, computer center है, health center है जो आपके स्वास्थ्य का भी ध्यान रखा जाता है, ठीक है। हॉस्टल फैसिलिटी की बात करेंगे तो यहाँ अलग अलग नामों से पांच हॉस्टल चलते हैं। स्वामी विवेकानंद बॉयज हॉस्टल, ठीक है, Shaheed Veer Narayan Singh boys hostel, B R Ambedkar boys hostel, तीन बॉयज हॉस्टल है, तीन girls hostel, Raja Mohini Devi girls hostel, ठीक है, मिनी माता गर्ल्स हॉस्टल और बिस्ला देवी गर्ल्स हॉस्टल। यहां पर 200 सीटें इसमें है, 436 सीटें जो है इस बॉयज हॉस्टल में, मतलब आपको हॉस्टल फैसिलिटी यहां पर प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक है। उसके बाद हम हॉस्टल की अगर बात कर ले तो हॉस्टल जो है आपको अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है, आपके रैंक के हिसाब से, आपके नंबर के हिसाब से, इन सब चीजों को काउंट करके ये हॉस्टल देते हैं। यहां पर आपको सारी चीजें बता दी गई। हॉस्टल फीस की अगर बात कर लें तो हॉस्टल फीस छह हजार रुपए है, ठीक है, छह हजार रुपए हॉस्टल फीस है। मेस का चार्ज नौ हजार चार सौ पचास रुपए मेस का चार्ज आएगा, ठीक है। और Admission जो नया Admission हो रहा है ये क्या है, for new admission girls hostel, ये गर्ल्स हॉस्टल की फीस है, ठीक है, and Swami Vivekananda boys hostel, ये दोनों हॉस्टल की। For admission in the new hostels, ठीक है, तो बारह हजार रुपए न्यू हॉस्टल की फीस है, दस हजार रुपए ईयरली फीस है और दो हजार रुपए रिफंडेबल जो है हॉस्टल कॉशन मनी है जो आपको बाद में वापस कर दी जाएगी, ठीक है। मेस चार्ज जो है नौ हजार चार सौ पचास रुपए लगेगा, आपको देना पड़ेगा, ठीक। न्यू न्यू Admission में बारह हजार रुपए है और ऐसे आपका फीस जो है वो छह हजार रुपए है, ठीक। अब बात करते हैं हम क्या यहां पर एनएसएस चलता है, यहां एनसीसी है और स्पोर्ट्स सेंटर भी यहां पर चलते हैं, ठीक। अब यहां हम बात करते हैं कौन कौन से नोटेबल एलुमनाई यहां पर पढ़ के निकले हैं, तो ये Arun Sao हैं जो Indian politician है, ठीक है, ये जो है नितिन दुबे हैं, ये इंडियन सिंगर हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे तो ये तीसरे नंबर पर आते हैं Venkatesh Appa जो है, ये भी Indian politician है। इस तरीके से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लोग हैं जो यहां से पढ़ के निकले और बड़े बड़े जगहों पर अपने आप को सुशोभित करते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है इस गुरु घासीदास के बारे में हमने पूरी डिटेल आपको बता दी, ठीक है। अगर आप गुरु घासीदास में जा, जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप किस university में जाना चाहते हैं, किस university पे हमसे वीडियोस चाहते हैं, और साथ ही साथ जो है और भी अगर आपको सीयूईटी से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में पिन कर दीजिएगा और ये वीडियो उन बच्चों तक शेयर कर दीजिए जो guru ghasidas vishwavidyalaya में जाना चाहते हैं। Thank you so much, जय हिंद।